नमस्कार दोस्तों, आज शुरू करते हैं कार्तिक मास महात्म की सोलहवें दिन की कथा, अध्याय सोलह में। विष्णु जी का वृंदा का पतिव्रत धर्म नष्ट करना और वृंदा का शाप देना। नारद जी बोले, हे राजन, भगवान विष्णु ने जलंधर के नगर में जाकर वृंदा के पतिव्रत धर्म को भंग करने का विचार किया। तब वृंदा ने स्वप्न में अपने स्वामी जालंधर को भैंसे पर चढ़े, तेल लगाए, नंगे शरीर काले पुष्पों के आभूषण पहने हुए, राक्षसों के साथ मुंड मुंडाए, अंधकार के बीच दक्षिण दिशा को जाते हुए देखा और अपने सहित नगर को भी सागर में डूबा हुआ देख वृंदा की निंद्रा उचट गई। वह चिंतित होकर सपने के बारे में सोचने लगी। उसे निकलता हुआ सूर्य कांतिहीन दिखाई दिया और उसने उसमें अनेक छेद भी देखे। यह सब अनिष्टकारी लक्षण जानकर वह भय से व्याकुल हो गई और विलाप करने लगी। उसे नगर, अटा, अटारी में कहीं भी सुख नहीं मिला। फिर वह दो सखियों के साथ बाग में आई। वह डरी हुई इधर उधर भ्रमण करते हुए एक बाग से दूसरे बाग में जा रही थी, पर कहीं भी सुख शांति नहीं मिली। उस घूमती हुई वृंदा ने सिंह के समान मुख, दाढ़ और नेत्र वाले दो भयंकर राक्षसों को देखा। तब वह डरकर भागने लगी। उसी समय उसने वहां शिष्यों समेत मौन धारण किए हुए एक तपस्वी को देखा। उन राक्षसों के भय से अपने हाथ मुनि के गले में डालकर बोली, मैं आपकी शरण में हूँ, आप इन राक्षसों से मेरी रक्षा करो। मुनि ने राक्षसों से डरी हुई व्याकुल वृंदा को देखकर हंकार करके उन राक्षसों को भगा दिया। मुनि की हुंकार मात्र से उन राक्षसों का भागना देख वृंदा मुनि को दंडवत प्रणाम करके बोली, हे कृपानिधि, आपने इस घोर भय से मेरी रक्षा की है। मैं कुछ प्रार्थना करती हूँ, कृपा करके सुनिए। हे महाराज, मेरे स्वामी जलंधर रुद्र के साथ युद्ध करने गए हैं, वे वहां पर कैसे हैं? मुनि वृंदा के वाक्य सुनकर ऊपर को देखने लगे। इतने में दो बंदर आए और मुनि को प्रणाम करके आगे खड़े हो गए। मुनि की भ्रकुटी का इशारा पाकर वे दोनों बानर आकाश को चले गए। थोड़ी देर के बाद वे पुनः आकर फिर मुनि के सामने खड़े हो गए। उनके हाथ में किसी का सिर और धड़ था। वृंदा ने ध्यान से देखा तो चौंक कर दुख के सागर में डूब गई। जलंधर का सिर और धड़ बंदरों के हाथ में देखकर पति विनाश के दुख से दुखी होकर वृंदा मूर्छित हो गई। तब मुनि ने अपने कमंडल का जल छिड़क कर उसकी मूर्छा को दूर किया।
वह अपना सिर पति के मस्तक पर रखकर रोने लगी। वृंदा बोली, प्रियतम, आप जो पहले मुझे सुखी और आनंदित करते थे, सो आज मुझ निरअपराधिनी से क्यों नहीं बोलते हो? तुमने तो विष्णु समेत सब देवता, गंधर्व और त्रिलोकी को जीता था, सो आपको आज उस एक तपस्वी ने कैसे मार दिया? नारद जी बोले, वृंदा उस समय रोती हुई मुनि से बोली, हे कृपानिधे, आप मेरे पति को जीवित कर दो, आप सर्वसमर्थ हो। नारद जी बोले, वृंदा की बात सुनकर हंसकर मुनि ने कहा, इसको शिवजी ने मारा है, ये नहीं जी सकता, फिर भी मैं तेरे ऊपर कृपा करके इसको जीवित करता हूँ। यह कहकर वह मुनि अंतर्ध्यान हो गए और जलंधर जीवित हो गया। जलंधर ने प्रसन्न होकर वृंदा का आलिंगन कर उसका मुख चूमा। अब तो वृंदा पति पाकर बड़ी प्रसन्न हुई और उसी वन में पति के संग बहुत दिनों तक विहार करती रही। नारद बोले, एक दिन वृंदा ने रति के पश्चात पति रूप में विष्णु को देखा। वह विष्णु को पहचान गई। तब क्रोधित होकर विष्णु से बोली, हे विष्णु, पर स्त्री के संग विषय करने वाले तुम्हें और तुम्हारे शील को धिक्कार है। मैंने तुम्हें अच्छी तरह जान लिया है कि तुम ही वह तपस्वी, रूपधारी, मायावी मुनि थे। जो तुमने माया रची थी, वे दोनों तुम्हारे द्वारपाल थे। अतः वही बंदर राक्षस होकर तुम्हारी स्त्री को हरेंगे और तुम स्त्री वियोग में दुख से वन वन में धक्के खाते हुए बानरों से सहायता लोगे। सबके ईश्वर होने पर भी तुम मारे मारे फिरोगे और ये तुम्हारा शिष्य हिरण बनेगा। यह कहकर वृंदा मुनि के समझाने पर भी चिता बनाकर अग्नि में प्रविष्ट हो गई। तब विष्णु भगवान वृंदा की याद में उसकी चिता की रज में लोट लगाते हुए वहीं रहे। और सिद्धों ने बहुत समझाया, पर उनका चित्त शांत नहीं हुआ। इति श्री कार्तिक मास महात्म षोडश अध्याय संपूर्ण।